बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर जो है वो ब्रैकेट फंक्शन के ऊपर है। 1.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 40 हमने इसमें करना है, लेकिन उससे पहले ब्रैकेट फंक्शन को थोड़ा सा समझ लें कि ब्रैकेट फंक्शन होता क्या है। ये आपके सामने एक ब्रैकेट फंक्शन लिखा हुआ है, f of x is equals to और एक्स और एक्स के अराउंड इस तरह की ब्रैकेट डाली हुई है। इसको रिप्रेजेंट ऐसे करते हैं कि ब्रैकेट डाल देते हैं अपने फंक्शन के अबाउट, जो भी आपका, जिसका भी आप, चाहे x है ब्रैकेट के अंदर, चाहे x minus one है, चाहे x plus one है। ये देखें जी, इसकी ये फंक्शन ऐसा होता है, इसकी डोमेन और रेंज are पे रियल नंबर्स पे मुश्तमिल होती है, यानी कि any any subset of real numbers, and इसी तरह से इसकी रेंज भी any subset of real number. तो ये रियल वैल्यूड फंक्शन होता है और यहाँ पे ब्रैकेट जो है ये डिनोट करती है the greatest integer. Greatest integer का मतलब क्या है, यानी कि इसको डिफ़ाइन कैसे किया जाता है। सबसे पहली बात ये कि ये फंक्शन अगर है, ये ब्रैकेट का मतलब क्या है, मतलब उसने सिर्फ सादे लफ्ज़ों में बताया है, this bracket shows the greatest integer. इसका जो भी आंसर ब्रैकेट का खुल के आएगा that should be an integer and the greatest integer. अब वो ग्रेटेस्ट कौन सा integer, greatest integer, the greatest integer that is not greater than this number x. अब मैं इसको थोड़ा सा आपको सिंप्लीफाई करके बताती हूँ। जैसे कि मिसाल के तौर पे पहली बात तो ये है कि जब भी आप किसी, ये जो x है ये x कोई भी रियल नंबर है, जब भी आप किसी रियल नंबर के ऊपर ये फंक्शन ब्रैकेट फंक्शन अप्लाई करोगे तो पहली बात ये कि उसकी ब्रैकेट का आंसर एक इंटीजर आएगा। ठीक है जी, रियल नंबर की ब्रैकेट का आंसर एक रियल नंबर नहीं आएगा बल्कि एक इंटीजर होगा। अब चूँकि इंटीजर, देखिए दो तरह की चीज़ें हैं, अगर तो आप किसी इंटीजर के ऊपर ब्रैकेट फंक्शन अप्लाई कर रहे हैं, जैसे आपके पास टू है, टू एक इंटीजर है, तो एफ ऑफ टू का जब टू का जब आप ब्रैकेट लेंगे तो इसका आंसर जो है वो इटसेल्फ ये खुद आ जाएगा। टू की ब्रैकेट का आंसर टू खुद है। जैसे जितने भी इंटीजर्स हैं, चाहे वो पॉजिटिव इंटीजर्स हैं चाहे वो नेगेटिव इंटीजर्स हैं, चाहे आप माइनस टू कर लो तो माइनस टू की ब्रैकेट का आंसर माइनस टू ही होगा। यानी कि जब भी आप किसी रियल नंबर की ब्रैकेट लेते हैं तो ब्रैकेट खुलती कैसे है कि उस ब्रैकेट के खुलने के खुल खुल के आपके पास जो आंसर आता है वो एक इंटीजर होता है। अगर तो वो रियल नंबर खुद एक इंटीजर है तो वही इंटीजर आंसर में आ जाएगा, लेकिन अगर वो रियल नंबर एक इंटीजर नहीं है, मिसाल के तौर पे अगर आप 2.1 के ऊपर ब्रैकेट अप्लाई करते हैं 2.1, तो 2.1 की ब्रैकेट क्या खुलेगी? देखिए 2.1 की जो ब्रैकेट है वो भी खुल के एक आपके पास इंटीजर ही आएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन सा इंटीजर। देखिए अगर नंबर लाइन पे हम 2.1 को देखते हैं मिसाल के तौर पे, ये आपके पास है, ये आपके पास नंबर लाइन है और ये आपके पास टू है, इसके राइट पे थ्री है, इसके लेफ़्ट पे वन है। और 2.1 फॉर एग्जांपल आपके पास यहाँ पड़ा हुआ है। तो 2.1 को जब आप ब्रैकेट, आपने ब्रैकेट अप्लाई की तो इसको जब आप खोलेंगे तो आंसर तो इसका इंटीजर आना है। अब देखिए कौन सा इंटीजर आना है, क्या टू आएगा, क्या थ्री आएगा, कौन सा इंटीजर आएगा, ठीक है। तो वो इंटीजर इसके आंसर में, इस रियल नंबर की ब्रैकेट का आंसर वो इंटीजर होगा जो इंटीजर इस रियल नंबर से, वो ग्रेटेस्ट इंटीजर जो इस रियल नंबर से लेस होगा, ठीक है, not more than this real number, greatest integer that is less than this real number. अब इस रियल नंबर 2.1 से जो लेस आपके पास इंटीजर्स हैं उसमें आपके पास टू भी आता है, उसमें आपके पास वन भी आता है, उसमें आपके पास ज़ीरो भी आता है। वो सारे ये और ज़ीरो की बैक पे जितने भी लेफ्ट साइड पे अब चलते जाएं वो तमाम इंटीजर्स 2.1 रियल नंबर से छोटे हैं। लेकिन साथ ही रिस्ट्रिक्शन एक और भी है कि the the answer of this bracket is the integer that is less than this real number and that integer should be greatest among all the all those. यानी कि वो तमाम इंटीजर्स जो इस रियल नंबर से छोटे हैं उनमें जो सबसे ग्रेटेस्ट है वो आपका आंसर में आएगा। अगर इन तमाम इंटीजर्स का मुकाबला करें तो सबसे ग्रेटेस्ट जो यानी कि इस रियल नंबर से जस्ट बिलो जो आपके पास इंटीजर इंटेग्रल वैल्यू है वो आपके पास टू है। तो इसका जब आप इंटीजर ब्रैकेट खोलेंगे तो आपके पास आंसर जो है वो टू आएगा, ठीक है। तो ये इसका है, इस तरह से आपके पास ये ब्रैकेट फंक्शन खुलता है। तो होप्स हो कि आपको यहाँ पे समझ आ गई होगी। अब चलते हैं वापस इसके ग्राफ की तरफ भी चलते हैं और इसके ग्राफ से भी काफ़ी आइडिया ले लेते हैं कि ग्राफ किस तरह का बनेगा। ये देखिए इसने यहाँ पे डिफ़ाइन कैसे किया। अब आपको दो, अब जब भी आपने ब्रैकेट फंक्शन को समझना है तो आपने जब किसी रियल नंबर के ऊपर ब्रैकेट फंक्शन अप्लाई करना है तो उस रियल नंबर को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना है। अपनी थॉट में एक इंटीजर्स को सेपरेट कर लें, क्योंकि इंटीजर्स चाहे पॉजिटिव हो नेगेटिव हो उनकी ब्रैकेट का आंसर वही इंटीजर इटसेल्फ आ जाता है। और दूसरा कोई भी फ्रैक्शनल नंबर्स, ठीक है, यानी कि कोई भी फ्रैक्शन की फॉर्म में, जैसे 2.1 हो गया, जैसे 4 पॉइंट समथिंग हो गया, माइनस वन पॉइंट समथिंग हो गया, इस तरह के जितने भी नंबर्स हैं उन नंबर्स की जो ब्रैकेट है वो भी इंटीजर आंसर देगी, लेकिन उसमें थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा उनका आंसर कौन सा इंटीजर होगा। वो इंटीजर जो उस रियल नंबर से लेस हो और आ, उस real number the greatest of all those integers जो उस रियल नंबर से लेस है उन सब इंटीजर्स में जो सबसे ग्रेटेस्ट है वो उसका आंसर होगा, ठीक है जी। अब देखिए अगर तो आपका रियल नंबर एक्स जो है ज़ीरो और वन के दरमियान नंबर लाइन पे लाई करता है तो फिर आपका आंसर जो है वो ज़ीरो होगा, क्योंकि ज़ीरो से वन ज़ीरो से वन, ये देखें अगर आपका रियल नंबर ज़ीरो से वन के दरमियान है तो फिर जो greatest integer less than this these real numbers होगा वो ज़ीरो ही होगा। इसलिए ये तमाम इस इंटरवल के अंदर ज़ीरो से वन के दरमियान के इंटरवल में ये तमाम रियल नंबर्स की जब आप ब्रैकेट खोलेंगे तो आपका आंसर सबका ज़ीरो ही आएगा। ये देखें, ये जब आप इसको स्केच करते हैं तो जब आप ज़ीरो से लेकर वन तक, ज़ीरो से लेकर वन तक जितने भी रियल नंबर्स हैं उन सब की जो ब्रैकेट का आंसर है वो आपके पास ज़ीरो ही आता है। ये जो मैं पर्पल लाइन से ड्रॉ कर रही हूँ ये आपका ग्राफ है। इसी तरह से वो तमाम रियल नंबर्स जो कि वन से टू के दरमियान हैं, वन से टू के दरमियान है, इन तमाम रियल नंबर्स का जब आप ब्रैकेट लेते हैं तो आपके पास आंसर वन आता है, क्योंकि greatest integer less than all these real numbers is one. ठीक है, तो फिर जब आप उसका ग्राफ स्केच करते हैं तो आपका इस तरह की ये स्ट्रेट लाइन, अब और इसी तरह से टू से थ्री के दरमियान जो आपका ग्राफ स्केच होता है वो ये स्ट्रेट लाइन, यानी कि टू से थ्री के दरमियान जितने भी रियल नंबर्स हैं उन सब की ब्रैकेट का आंसर आपके पास टू आता है। तो ये ग्राफ के ज़रिए भी हमने इसको समझ लिया ब्रैकेट फंक्शन को कि ब्रैकेट फंक्शन होता क्या है और इंटीजर्स का कैसे खुलता है और फ्रैक्शनल वैल्यू का यानी कि डेसिमल नंबर्स का ब्रैकेट फंक्शन किस तरह से खुलता है। तो इसके बाद अब चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ जो कि हमारा ब्रैकेट फंक्शन के ऊपर है। जी ये है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। फोर्टी के चार पार्ट्स हैं। पहला पार्ट ये है कि यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि इवेलुएट करनी है आपने ब्रैकेट फंक्शन को, ब्रैकेट फंक्शन को खोलना है यानी कि इसको फाइंड आउट करना है, इसका आंसर क्या आता है और इस पर लिमिट लगानी है। Limit x is approaching to one, जबकि आपका ब्रैकेट अप्लाई हो रहा है टू एक्स के ऊपर जिसमें एक्स अप्रोच कर रहा है वन को और साथ में एक्स माइनस वन ये कोई दूसरा फंक्शन है यानी कि पोलिनोमियल है और ये सिंपल है, इसकी ब्रैकेट नहीं है। जो स्पेशल ब्रैकेट्स होती हैं ब्रैकेट फंक्शन की जो ब्रैकेट्स होती हैं वो इन ब्रैकेट से, कैपिटल ब्रैकेट से रिप्रेजेंट होती हैं। ये जो आम छोटी ब्रैकेट्स होती हैं ये आम ब्रैकेट्स हैं। ठीक है जी, तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे ये शो करके दिखाना है, आपने इसको इवेलुएट करना है कि इसकी इस, इस फंक्शन के ऊपर जिसमें एक ब्रैकेट फंक्शन भी इन्वॉल्व हो रहा है, जब आप लिमिट फाइंड आउट करते हैं तो लिमिट का आंसर क्या आता है। तो इसमें हम अपनी लिमिट को लेफ्ट हैंड और राइट हैंड लिमिट के तरीके से यहाँ इवेलुएट करेंगे, इनके सिंपल लिमिट के तरीके से, सिंपल लिमिट डायरेक्ट आप नहीं फाइंड आउट कर सकते। ये देखिए जी, हम इसको जानबूझ के लेफ़्ट और राइट में आपको करके दिखाऊंगी ताकि आपको पता चले, क्लियर हो जाए। देखिए जब आप ये कहते हैं कि x अप्रोच कर रहा है वन को लेफ़्ट साइड ऑफ वन से, यानी कि लेफ़्ट लिमिट की जब हम बात करते हैं, हमारा x जो है वो वन को अप्रोच कर रहा है from the left side of one. It's mean कि आपका जो x है वो वन से लेस है, ठीक है, क्योंकि आप लेफ़्ट साइड ऑफ वन पे हैं तो वेरी क्लोज टू वन, तो आपका जो x होगा वो वन माइनस समथिंग होगा।
जी तो इसमें आप x को लेट करेंगे क्योंकि लेफ़्ट लिमिट है x is slightly less than one तो आप x को लेट कर सकते हैं one minus h where h is a very small real number approximately approaching to zero. अब आप अगर ये जाके अपने ओरिजिनल क्वेश्चन में पुट करें x की जगह तो आपका ओरिजिनल क्वेश्चन क्या है? आपका ओरिजिनल क्वेश्चन है जी टू एक्स ब्रैकेट में है टू एक्स और एक्स माइनस वन। तो आप इसमें जाएँ और जाके टू एक्स बनाएँ ज़रा, टू एक्स की जगह वन माइनस एच पुट किया, टू एक्स की आंसर आता है two minus two h. H आपका वैसे ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है तो टू एच इसकी जगह पुट करेंगे, टू एच भी ज़ीरो को अप्रोच करेगा। टू माइनस टू एच अगर हम गौर करें तो जब आप टू में से समथिंग माइनस कर देंगे तो डेफिनेटली आपके पास जो नंबर आएगा वो लेस देन टू ही होगा, ठीक है। तो ऐसा नंबर ये आपने बनाया क्या है, बेसिकली आपने बनाया है, ये देखें two minus two h, actually मैं यहाँ पे बताने का मकसद ये है कि two minus two h is a number which is less than two. ये देखिए नंबर लाइन पे ये आपके पास वन है, ये आपके पास टू है, तो टू माइनस टू एच कहाँ लाई कर रहा है, टू माइनस टू एच यहाँ लेफ्ट ऑफ टू पे लाई कर रहा है क्योंकि ये टू से लेस है। तो वो अब अगर मैं आपको ब्रैकेट फंक्शन की बात करें, क्योंकि टू एक्स के अबाउट क्वेश्चन में ब्रैकेट है, यहाँ ब्रैकेट है, ये ब्रैकेट चल रही है, ठीक है। अगर हम ब्रैकेट की बात करें तो टू एक्स की जब हम ब्रैकेट फाइंड आउट करेंगे, टू एक्स की ब्रैकेट, तो वो बराबर आ जाएगी टू माइनस टू एच की, क्योंकि टू एक्स की value two minus two h निकली है, two two minus two h की ब्रैकेट। अब इस नंबर को नंबर लाइन पे लोकेट करना ज़रूरी है, ये नंबर टू से लेस है, ये हमने डिस्कवर कर लिया कि ये नंबर टू से लेस है। अगर ये नंबर टू से लेस है तो फिर इसकी ब्रैकेट का आंसर जो है वो वन होगा, क्योंकि इंटीजर आना है और वो इंटीजर जो इस रियल नंबर से लेस हो और greatest real number, greatest integer जो इस रियल नंबर से लेस हो, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर जो इस रियल नंबर से लेस है वो वन बनता है। तो इसका फाइनली यहाँ से पता चला कि जब हम लेफ्ट लिमिट की बात करते हैं, जब आपका एक्स जो है वो अप्रोच कर रहा है ज़ीरो माइनस को, सॉरी एक्स जो है अप्रोच कर रहा है वन माइनस को, ठीक है, तो फिर आपका ब्रैकेट टू टू एक्स की जो ब्रैकेट खुलती है वो आंसर देती है आपके पास वन। अब इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करते हैं, देखिए अगर हम लेफ्ट लिमिट को अलग से डिफाइन करें, लेफ्ट लिमिट है x is approaching to one minus और ये आप अपने ओरिजिनल फंक्शन पे लगाएं, यहाँ से फिर एक्स की वैल्यू पुट करें जो कि एच में कन्वर्ट हो जाती है, फिर लिमिट भी जाहिर है जब आप सारा कन्वर्जन करेंगे वेरिएबल की एच में कन्वर्जन करेंगे तो फिर लिमिट भी एच की हो जाएगी। H is approaching to zero और यहाँ आपके पास बन गया टू माइनस टू एच, इसका आंसर हम पहले ही निकाल चुके हैं, ये वन आता है और इसका आंसर जो है वो आपके पास ज़ीरो आता है। अब यहाँ पे इस स्टेज पे मैंने लिमिट लिखी नहीं हुई है, लिमिट अभी मैंने लिमिट मैंने अप्लाई कर दी है, इसके ऊपर मैंने लिमिट अप्लाई कर दी है, जबकि इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करने की ज़रूरत ही नहीं रही, ये पहले ही वन बन गया। तो फाइनली आपका लेफ्ट लिमिट का आंसर जो है वो ज़ीरो आता है।
नेक्स्ट है आपके पास यहाँ से लेफ़्ट लिमिट तो आपने इवेलुएट कर दी है। अब हम चलते हैं राइट लिमिट की तरफ। ये देखें जी, राइट लिमिट के लिए आपको क्या करना है, x को अप्रोच करवाना है वन प्लस पे, ठीक है। Now x is approaching to one के हेड पे आप प्लस लिख देंगे तो फिर x जो है वो वन से वन को अप्रोच कर रहा है from the right side of one. ये देखें जी, ये नंबर लाइन पे वन है और आप यहाँ से वन को अप्रोच कर रहे हैं तो इसका मतलब है आप वन के राइट पे हैं और वन के राइट पे जितने भी नंबर्स हैं वो वन से ग्रेटर होते हैं। तो सपोज कर लें कि एक्स की वैल्यू यहाँ पे वन प्लस एच है। लेफ्ट लिमिट पे हमने वन माइनस एच की थी, राइट लिमिट पे हम वन प्लस एच कर रहे हैं, where h is approaching to zero. इसके बाद आपने यहाँ पे ओरिजिनल जो क्वेश्चन है जिसमें टू एक्स की ब्रैकेट है उसमें जाएँ और एक्स की जगह आप वन माइनस एच पुट करते हैं, ये आपके पास ये सीन बन जाएगा। तो आप ये देख रहे हैं कि आपके पास two plus two h definitely एक ऐसा नंबर है जो कि टू से स्लाइटली ग्रेटर है, ठीक है। तो एक ऐसा नंबर नंबर लाइन पे जो टू से स्लाइटली ग्रेटर होता है, टू के राइट पे होता है, तो उसके जब ब्रैकेट का आंसर होगा, यानी कि ये नंबर जो है टू पॉइंट समथिंग है, तो इसकी जब ब्रैकेट लेंगे हम तो इसकी ब्रैकेट का आंसर जो है वो greatest integer less than this real number आएगा। तो greatest integer which is less than this real number is two, तो इसका आंसर जो है ब्रैकेट का वो आपके पास टू आता है, ठीक है। तो अब चलते हैं, प्रॉपरली अप्लाई करते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर राइट लिमिट, या आपने राइट लिमिट अप्लाई की और इसमें जब आप एक्स की कन्वर्जन करेंगे तो लिमिट भी आप एच की ही पुट करेंगे। अब आप ये देखें कि इसका आंसर, इसकी ब्रैकेट का आंसर तो हम पहले ही टू निकाल चुके हैं, तो इसके ऊपर लिमिट जो है वो अप्लाई नहीं होगी। ज़ाहिर है रियल नंबर के ऊपर लिमिट तो एच वाले फंक्शन के ऊपर अप्लाई होगी जहाँ एच इन्वॉल्व हो रहा है, तो इसको तो हम एज इट इज़ लिख लेंगे, लेकिन राइट हैंड साइड पे लिमिट चूँकि एच इन्वॉल्व हो रहा है यहाँ पे लिमिट अप्लाई होगी और होके आपके पास आंसर जो है वो ज़ीरो और फाइनल आंसर आपके पास ज़ीरो आ जाता है राइट हैंड लिमिट का। जिस तरह लेफ्ट हैंड लिमिट का आंसर ज़ीरो था, इसी तरह से राइट हैंड लिमिट का आंसर भी आपके पास यहाँ पे ज़ीरो आया है और इससे पता चलता है कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट का आंसर चूँकि बराबर है तो limit of the function exist करती है एट वन। तो फाइनल आप आंसर ये देंगे कि लिमिट ऑफ द फंक्शन जो है वो वन पे आपकी एग्जिस्ट कर रही है। जी नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टियथ का सेकंड क्वेश्चन, सेकंड पार्ट है x bracket and x plus one bracket. यहाँ दो ब्रैकेट्स इन्वॉल्व हो रही हैं और इसमें भी एक्स जो है वो अप्रोच कर रहा है वन पे और आपको यहाँ पे भी इवेलुएट करनी है लिमिट और यहाँ से राइट लिमिट और लेफ्ट लिमिट के वे में हम यहाँ पे इवेलुएशन करेंगे। तो आपने यहाँ राइट और लेफ्ट दोनों लिमिट्स फाइंड आउट करनी है अलग अलग से और फिर हम इवेलुएट करते हैं, देखते हैं कि आंसर क्या आता है। देखिए जी, आप लेफ्ट हैंड लिमिट इसके ऊपर अप्लाई करें तो x is approaching to one minus, it's mean x is slightly less than one, तो x की वैल्यू आपने वन माइनस एच लेस कर ली, सपोर्ट सपोज कर ली where h is approaching to zero.
अब यहाँ पे आपके पास जब आप पुट करेंगे, यहाँ पुट करेंगे वन माइनस एच और यहाँ भी जब पुट करेंगे वन माइनस एच तो फाइनली यहाँ पे एच बन जाएगा, ठीक है। जब वन माइनस एच यहाँ पुट करेंगे तो डेफिनेटली वन माइनस एच एक ऐसा नंबर है जो कि लेस है वन से और ग्रेटर है ज़ीरो से, ठीक है, क्योंकि एच अप्रॉक्सीमेटली छोटा सा कोई रियल नंबर है। अब ऐसे तमाम रियल नंबर्स जो ज़ीरो से वन होते हैं, ज़ीरो से ग्रेटर होते हैं और वन से लेस होते हैं, उन तमाम रियल नंबर्स का जब आप ब्रैकेट करेंगे तो डेफिनेटली यानी कि जो ज़ीरो और वन के दरमियान रियल नंबर्स हैं, ये एक वन माइनस एच एक ऐसा रियल नंबर है जो वन से लेस है और ज़ीरो से ग्रेटर है, तो फिर इसकी जब ब्रैकेट खुलेगी तो डेफिनेटली ब्रैकेट के अकॉर्डिंग, फंक्शन की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इसका आंसर ज़ीरो आएगा। अब चलते हैं एक्स प्लस वन की ब्रैकेट की तरफ, इसका आंसर जो है वो टू माइनस एच बनता है और two minus h obviously is a number that is less than two, तो वो सारे और ग्रेटर देन वन, वन और टू के दरमियान ये होगा, ठीक है। तो ये रियल नंबर वन और टू के दरमियान क्यों होगा, क्योंकि आपने टू में से स्लाइटली, आपने टू में से एच माइनस किया और एच बहुत छोटा सा कोई नंबर है, रियल नंबर है। जब आप टू में से बहुत छोटी सी किसी नंबर की, रियल नंबर की सब्ट्रैक्शन करेंगे तो आप बिल्कुल बहुत ज़्यादा टू से दूर नहीं चले जाएंगे, आप टू के जस्ट लेफ्ट पे जाएंगे और टू के बहुत करीब रहेंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पे मैंने मेंशन किया है कि टू माइनस एच जो है वो टू से तो लेस है लेकिन वन से ग्रेटर ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरह के नंबर्स जो कि वन और टू के दरमियान है उनकी जब ब्रैकेट खुलेगी तो ब्रैकेट का आंसर डेफिनेटली आपके पास वन ही आएगा। ये देखें जी, इस ब्रैकेट का आंसर ज़ीरो, इस ब्रैकेट का आंसर वन और लिमिट अप्लाई नहीं हो सकती क्योंकि यहाँ पे एच ख़त्म हो गया, तो फाइनली आपके पास जो है वो ज़ीरो आएगा। तो लेफ्ट हैंड लिमिट आपने यहाँ पे वैल्यूएट की और वैल्यूएट करके आपके पास जो आंसर आया है वो आंसर है ज़ीरो। अब हम चलते हैं राइट हैंड लिमिट की तरफ। जी, राइट हैंड लिमिट में x is approaching to one plus है और इसमें x की वैल्यू आप पुट करेंगे one plus h where h is approaching to zero. तो ये देखिए इसमें पुट करने के बाद आपके पास क्या चीज़ बनती है। देखें x bracket का क्या बनेगा, x की जगह पुट करें one plus h, one plus h definitely one से तो ग्रेटर है लेकिन टू से छोटा होगा। अगेन वही रीज़न क्यों, क्योंकि h जो है वो स्लाइटली आपके पास छोटा सा एक नंबर है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसका आंसर वन प्लस एच यानी कि ये नंबर आपका वन और टू के दरमियान है, दैट्स वाई इसकी जब ब्रैकेट खुलेगी तो आंसर जो है वो greatest integer which is less than this one plus h, तो वो वन ही आएगा। इसके बाद x प्लस वन को जब आपने पुट किया तो ये टू प्लस एच है और टू प्लस एच एक ऐसा नंबर है जो टू से ग्रेटर और थ्री से लेस है, तो ये टू और थ्री के दरमियान है, इसलिए इसकी ब्रैकेट का आंसर जो है वो टू आएगा। और जब आप इसको फाइनली यहाँ पे लेफ्ट हैंड लिमिट को पुट करते हैं तो आप ये ब्रैकेट्स के आंसर लिखते हैं और आंसर आपके पास जो है वो टू आता है। अब राइट हैंड लिमिट का आंसर जो है वो आपके पास टू आया है और लेफ्ट हैंड लिमिट का आंसर जो है वो आपके पास ज़ीरो आया था। अब लेफ़्ट हैंड और राइट हैंड लिमिट वैसे तो एग्जिस्ट कर रही हैं, लेकिन आ, अगर इक्वालिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इक्वल नहीं है, इसलिए हम फाइनली ये कहेंगे कि लिमिट ऑफ द फंक्शन जो है वो ओवरऑल एग्जिस्ट नहीं करती एट वन।
जी थर्ड पार्ट है फोर्टियथ का। आपके पास ये सीन है कि लिमिट एक्स को अप्रोच, एक्स जो है वो ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है और एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है bracket of one by x. अब यहाँ एक्स की ब्रैकेट नहीं है, आपने वन ओवर एक्स यानी कि एक्स के रेसिप्रोकल की ब्रैकेट ली हुई है। तो आप इस पर लिमिट अप्लाई करें <clears throat> और लिमिट अप्लाई करके जी बताएं कि आंसर क्या आता है। अब इसमें भी हम लेफ़्ट और राइट लिमिट को अलग अलग इवैल्यूएट करेंगे, लेकिन यहाँ पे इवैल्यूएशन से पहले एक ख़ास टेक्निक इस्तेमाल करनी है, एक ख़ास रिजल्ट ब्रैकेट फंक्शन का इस्तेमाल करना है और वो रिज़ल्ट मैंने आपके सामने रख दिया है। ये देखिए जी रिज़ल्ट क्या है। <clears throat> रिज़ल्ट आपके पास ये है कि किसी भी नंबर की जो, जब आप किसी भी रियल नंबर की जब आप ब्रैकेट लेते हैं तो वो ब्रैकेट का आंसर जो है उस रियल नंबर से या तो लेस होता है या इक्वल होता है। अब ये दोनों बातें कैसे हैं? देखिए अगर तो वो रियल नंबर एक इंटीजर है तो फिर उसकी ब्रैकेट का आंसर वही रियल नंबर आ जाएगा। उस केस में ब्रैकेट का आंसर और ओरिजिनल रियल नंबर इक्वल होते हैं। लेकिन अगर आपके पास वो रियल नंबर एक इंटीजर नहीं है, जैसे 2.1 है, तो फिर उसकी ब्रैकेट का आंसर जो है वो 2 आएगा। यानी कि ब्रैकेट का जो आंसर आया है वो ओरिजिनल रियल नंबर से क्या है, ओरिजिनल रियल नंबर से, ओरिजिनल रियल नंबर आपके पास है 2.1, 2.1 से उसकी ब्रैकेट का आंसर छोटा है। तो इस केस में आप कह सकते हैं कि bracket of this real number lesser आती है उस नंबर से अगर वो नंबर एक डेसिमल नंबर होता है। ठीक है, तो ये दोनों रिजल्ट्स ट्रू हैं, यानी कि किसी भी रियल नंबर की ब्रैकेट का आंसर लेस देन इक्वल होता है उस रियल नंबर से। ये दोनों रिजल्ट्स तो मैंने आपको करके दिखा दी। अब देखिए ये वाला रिलेशन, ये वाला रिलेशन क्या है कि किसी भी ब्रैकेट रियल नंबर की जो ब्रैकेट है वो ग्रेटर होती है उस रियल नंबर में से आप वन माइनस कर दें। मिसाल के तौर पे टू के केस में टू की जो ब्रैकेट है वो डेफिनेटली ग्रेटर है टू माइनस वन से, ठीक है, क्योंकि टू की ब्रैकेट का आंसर जो है वो टू है और टू ग्रेटर है वन से, ये तो ट्रू हो गया। ठीक है, और अगर आप रियल नंबर की बात करें जैसे 2.1 है उस केस में देख लेते हैं, जैसे 2.1 है, 2.1 की जो ब्रैकेट है उसका आंसर टू है और डेफिनेटली ये भी ग्रेटर होगा टू माइनस वन से, टू माइनस वन है आपके पास वन, इस केस में भी ये आपके पास वन से, यानी कि अपने ही उस रियल नंबर में से, सॉरी टू पॉइंट वन है यहाँ पे, टू पॉइंट वन में से आप वन माइनस कर लें तो आपके पास वन पॉइंट वन आता है, सॉरी ये वन पॉइंट वन आता है तो वन पॉइंट वन से डेफिनेटली ये ग्रेटर है पहले केस में भी और इस केस में भी। ठीक है, तो दोनों केसेस में ये रिज़ल्ट भी हमें समझ आता है। ठीक है, और अगर इसको और करके यहाँ लेस देन इक्वल का साइन डाल दिया जाए तो भी कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इक्वालिटी वैसे एक्चुअल रिज़ल्ट तो यही बनता है कि x minus one is always less than the bracket of x, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे, क्योंकि आपके बुक में इस तरह का सोल्यूशन में आपको नज़र आएगा कि लेस देन इक्वल का साइन भी है, तो इक्वल भी डल जाए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि साइमल्टेनियसली दोनों रिजल्ट्स ट्रू होते नहीं हैं। दोनों में से कोई एक रिजल्ट भी अगर ट्रू हो जाए तो ये इनइक्वालिटी जस्टिफाई हो जाती है। सो ये रिज़ल्ट लेके हम चलेंगे और इसकी वजह क्या है, हम इस रिज़ल्ट को कैसे यूटिलाइज़ करेंगे ये आगे जाके आपको पता चलेगा। देखिए यही जो रिज़ल्ट मैंने रियल नंबर के ऊपर अप्लाई किया है, यही रिज़ल्ट अगर मेरे पास x के बजाय, x real number के बजाय one over x real number हो तो भी यही रिज़ल्ट ब्रैकेट फंक्शन का जनरल रिज़ल्ट है, ये ऑलवेज होल्ड करेगा, ठीक है। तो मेरे चूँकि ओरिजिनल क्वेश्चन के अंदर सीन ये था कि मुझे ब्रैकेट नज़र आ रही थी वन ओवर एक्स की ब्रैकेट, तो मैंने ये वन ओवर एक्स की ब्रैकेट के ऊपर भी यही रिज़ल्ट अप्लाई कर दिया। अब वन ओवर एक्स की जो ब्रैकेट है वो लेस देन इक्वल है one over x original number से। ये देखें किसी भी नंबर की जो ब्रैकेट है वो उस ओरिजिनल नंबर से लेस देन इक्वल होती है, that's why मैंने यहाँ पे वन ओवर एक्स डाला और उस ओरिजिनल नंबर में से वन माइनस कर दें, यानी कि वन ओवर एक्स में से वन माइनस कर दें तो आपके पास जो भी नंबर बनेगा वो इस ब्रैकेट से लेस देन इक्वल होगा। सेम यही रिजल्ट मैंने अप्लाई कर दिया, जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ वहाँ वन ओवर एक्स मैंने रख दिया, ठीक है, क्योंकि ये रिजल्ट हर रियल नंबर के ऊपर है, तो x अगर एक रियल नंबर है तो वन बाई एक्स भी एक रियल नंबर होगा, तो वन बाई एक्स के ऊपर भी यही रिजल्ट आपका एप्लीकेबल होगा। अब आपने क्या करना है, नेक्स्ट आपने लिमिट अप्लाई करनी है। देखिए आप लिमिट अप्लाई करें, लिमिट एक्स, क्योंकि ओरिजिनल क्वेश्चन में आपकी लिमिट है limit x is approaching to zero, तो इसको दो हिस्सों में कन्वर्ट कर लें, x is approaching to zero minus कर लें, यानी कि लेफ्ट लिमिट के लिए, और फिर इसी तरह से हम राइट लिमिट के लिए करेंगे। देखिए जब हम कहते हैं कि x is approaching to zero from the left side of zero, यानी कि जीरो माइनस ऊपर उसके हेड पे है, तो इसका मतलब है आप लेफ्ट साइड से जीरो को एक्स अप्रोच कर रहा है और एक्स जो है जीरो के लेफ्ट पे है, मीन जीरो के लेफ्ट पे जो नंबर्स होते हैं डेफिनेटली वो नेगेटिव होते हैं, तो फिर एक्स आपका क्या हुआ इस केस में, लेफ्ट लिमिट के केस में आपका एक्स जो है वो नेगेटिव है। अब अगर x आपका नेगेटिव है तो आप ये जो आपने इनइक्वालिटी बनाई हुई है नंबर वन जिसे मैंने नाम दिया है, इस इनइक्वालिटी में जाएं और तीनों तरफ जाके x को मल्टीप्लाई कर दें। देखिए आपने इसको भी x से मल्टीप्लाई किया, आपने इसको भी x से मल्टीप्लाई किया यहाँ, और इसको भी x से यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया। अब x चूँकि एक नेगेटिव नंबर था और हम ये बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि जब भी इनइक्वालिटी को किसी नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया जाता है तो उस इनइक्वालिटी का सिंबल उलट जाता है, यानी कि अगर पहले ये यहाँ से लेस देन इक्वल था, ये चीज़ लेस थी और ये चीज़ ग्रेटर थी, तो अब देखिए सिंबल उलट गया, जो स्मॉलर था वो ग्रेटर हो गया और जो ग्रेटर था वो स्मॉलर हो गया। बिल्कुल इसी तरह से ये सिंबल भी यहाँ उलट गया। क्यों? क्योंकि हमने तीनों तरफ एक नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया है। इसके बाद आपके पास सिंप्लीफाई करके फॉर्म क्या बनती है, इसको जब आप सिंप्लीफाई करते हैं तो आपके पास वन माइनस एक्स बनता है। ये सिंप्लीफाइड फॉर्म, मैंने इसको कुछ भी नहीं किया, इसको मैंने एज it is रखा और राइट हैंड साइड पे आपके पास यहाँ वन बन जाता है। ये देखें, अगर आप इसे देखें गौर से तो आपके पास यहाँ पे सपोज करें कि ये आपके पास एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, ये एक फंक्शन है जी ऑफ एक्स और ये एक फंक्शन है एच ऑफ एक्स, ठीक है। मैंने वन को एच ऑफ एक्स कह दिया, इसको मैंने जी ऑफ एक्स कह दिया और ये आपके पास एफ ऑफ एक्स फंक्शन है। ये तीन फंक्शंस हैं और इनके दरमियान रिलेशन आपके पास इस तरह का बन रहा है। अब मैं आपको एक थ्योरम से इंट्रोड्यूस कराती हूँ, जिस थ्योरम का रिज़ल्ट मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी। वो थ्योरम है जी हमारे पास सैंडविचिंग थ्योरम। ये देखें जी, सैंडविचिंग थ्योरम की मैंने स्टेटमेंट आपके सामने लिख दी है। सैंडविच थ्योरम क्या होता है कि इसी तरह से आपके पास तीन फंक्शंस होते हैं, f of x, g of x और एच ऑफ एक्स। ये रियल वैल्यूड फंक्शंस हैं और इनके दरमियान रिलेशन इस तरह का है कि f of x is less than equals to g of x is less than equals to h of x. अगर आप एफ ऑफ एक्स के ऊपर लिमिट अप्लाई करें इस तरह की और आंसर आपके पास एल आए, इसी तरह से यही लिमिट आप अप्लाई करें एच ऑफ एक्स पे और उसका आंसर भी अगर आपके पास सेम यही आए जो एफ ऑफ एक्स की लिमिट का आंसर है, यानी कि एफ और एच की लिमिट का आंसर अगर मैच करता है तो फिर जो सेंटर में फंक्शन होता है इनके, उसके ऊपर यही सेम लिमिट अप्लाई की जाए तो आंसर वही आएगा जो साइड वाले फंक्शंस की लिमिट का उस लिमिट पे आंसर आया, वही उस लिमिट पे आंसर, वही आंसर सेंटर वाले फंक्शन का भी आपके पास आएगा। तो ये है हमारे पास सैंडविचिंग थ्योरम, इसको हम अप्लाई करेंगे। और ये देखें जी, हमारा अप्लाई होना है सैंडविचिंग थ्योरम। अब हम लेफ़्ट लिमिट के ऊपर अप्लाई करते हैं। ये देखिए जी, हमारा जो हमने निकाली थी ये वाला, ये आपको मैंने इसको रिलेट कराया था, ये एफ ऑफ एक्स है, ये आपका एच ऑफ एक्स है, ये आपका जी ऑफ एक्स है। इस एफ ऑफ एक्स के ऊपर लेफ्ट लिमिट ज़रा अप्लाई करें और देखें क्या आता है। बिल्कुल इसी तरह से ये एच ऑफ एक्स के ऊपर भी लेफ्ट लिमिट अप्लाई करें। अगर आपका एफ ऑफ एक्स और एच ऑफ एक्स की सेम लिमिट अप्लाई करने से आंसर सेम आता है तो वही लिमिट जब हम सेंटर वाले फंक्शन पे अप्लाई करेंगे तो उसकी लिमिट का आंसर भी वही आएगा। ये देखें जी, limit x is approaching to zero minus, ये देखें ये है हमारे पास वन माइनस एक्स फंक्शन के ऊपर, जिसे मैं एफ ऑफ एक्स कह रही हूँ, इसके ऊपर मैंने लिमिट अप्लाई की x is approaching to zero minus, तो आपके पास वन आंसर आता है। और एच ऑफ एक्स जो मेरे पास मैंने फंक्शन लेट किया हुआ है वो मेरे पास वन है, इसके ऊपर भी लेफ्ट लिमिट अप्लाई करने से आंसर वन आता है। और इसका मतलब फिर ये हुआ कि सैंडविचिंग थ्योरम हमें ये कहता है कि जो सेंटर वाला फंक्शन है जिसे हम जी ऑफ एक्स कह रहे हैं, उसकी लेफ़्ट लिमिट का आंसर भी फिर वन ही होगा। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपके पास, आपने करना क्या था, आपने जो ओरिजिनल आपका फंक्शन है, ये आपके पास ओरिजिनल फंक्शन है, ये ओरिजिनल फंक्शन है, इसकी आपने लेफ्ट लिमिट फाइंड की और लेफ्ट लिमिट का आंसर आपके पास ज़ीरो आ गया। अब हम इसकी राइट लिमिट की तरफ चलते हैं, इसकी राइट लिमिट भी इसी तरीके से फाइंड करेंगे, इसकी राइट लिमिट का आंसर क्या आता है। ये देखिए जी, वही वाली आपके पास इनइक्वालिटी है और जो आपके पास इनइक्वालिटी थी स्टार्ट में one minus x Minus one over x minus one is less than one by x bracket is less than one by x. अब आप राइट लिमिट की तरफ चूँकि जा रहे हैं तो हम राइट लिमिट में x अप्रोच कर रहा है ज़ीरो को from the right side of zero, यानी कि x is approaching to zero plus, इसका मतलब है x ज़ीरो के राइट पे है, तो ज़ीरो के राइट पे जितने नंबर्स हैं वो पॉजिटिव नंबर्स हैं, तो x आपका हम पॉजिटिव कंसिडर करेंगे। इसी इनइक्वालिटी में जाएँ और तीनों तरफ आपने x को मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप ये देख रहे हैं कि इनइक्वालिटी का सिंबल चेंज नहीं हुआ क्योंकि जिस नंबर से आपने मल्टीप्लाई किया है वो नंबर आपने पॉजिटिव कंसिडर किया हुआ है। सिंप्लीफिकेशन के बाद ये चीज़ आपके पास बनती है और अगेन ये आपके पास एफ ऑफ एक्स है, ये आपके पास एच ऑफ एक्स है और ये आपके पास जी ऑफ एक्स है। अगेन आप इन एफ ऑफ एक्स और एच ऑफ एक्स के ऊपर राइट लिमिट अप्लाई करेंगे, जो आंसर अगर सेम है तो वही इसके सेंटर वाले फंक्शन का आंसर होगा। ये देखिए जी, राइट लिमिट अप्लाई की आपने वन माइनस एक्स के ऊपर, एफ जिसे मैं एफ ऑफ एक्स कह रही हूँ और ये जिसे मैं एच ऑफ एक्स कह रही हूँ, एफ ऑफ एक्स और एच ऑफ एक्स के ऊपर राइट लिमिट ज़ीरो को ज़ीरो पॉइंट के ऊपर हमने अप्लाई की तो आंसर दोनों का वन आता है। इसका मतलब ये हुआ कि हम सैंडविचिंग थ्योरम का दोबारा मैंने रेफरेंस दिया है <clears throat> और सैंडविचिंग थ्योरम के रेफरेंस से आपके पास जो ओरिजिनल सेंटर वाला फंक्शन है जिसे मैं जी ऑफ एक्स कह रही हूँ, इसकी भी राइट लिमिट का आंसर फिर वन बनेगा क्योंकि साइड वाले फंक्शंस की राइट लिमिट का आंसर वन है। तो फाइनली हमने ये देखा कि इस फंक्शन की ओरिजिनल हमारे पास फंक्शन ये था, इसकी लेफ्ट और राइट दोनों लिमिट्स का आंसर वन है, that's why limit of the function जो है वो एग्जिस्ट करती है। जी फोर्टियथ का फोर्थ पार्ट है आपके पास और फोर्थ पार्ट में सेम वही क्वेश्चन जैसे थर्ड पार्ट है, बस थर्ड पार्ट में यहाँ x मल्टीप्लाई हो रहा था ब्रैकेट फंक्शन के साथ, यहाँ पे x क्यूब मल्टीप्लाई हो रहा है। इस क्वेश्चन को करने का तरीका बिल्कुल सेम है जैसे आपने इससे पहले थर्ड पार्ट किया वैसे ही आपने इसको फोर्थ पार्ट भी करना है। ये देखिए जी, वही इनइक्वालिटी हम स्टार्ट में लेके चलेंगे, वही रिलेशन हमने यहाँ पे मेंशन किया जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया है और उसी रिलेशन को हमने वन ओवर एक्स पे अप्लाई किया। उसके बाद लेफ्ट लिमिट, चूँकि x is approaching to zero left limit है, x is approaching to zero minus, तो हम x से मल्टीप्लाई कर देंगे तीनों साइडों को, इनइक्वालिटी एज यूजुअल चेंज हो जाएगी। और सिंप्लीफिकेशन, सॉरी x को मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, पहले हमारे पास x था, अब हम x क्यूब से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा टारगेट ये होता है कि हमने ये बनाना है, अपना ओरिजिनल फंक्शन बनाना है, ठीक है। तो ओरिजिनल फंक्शन में आपके पास x क्यूब है, तो ये जो इनइक्वालिटी आपके पास है उसको आपने तीनों तरफ x क्यूब से देखे मल्टीप्लाई कर दिया। अब x क्यूब चूँकि x नेगेटिव है तो x का क्यूब भी नेगेटिव ही होगा, तो इस वजह से आपके पास इनइक्वालिटी के सिंबल्स चेंज हो गए। और अब आप इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करें लेफ्ट लिमिट, और इसके ऊपर लेफ्ट लिमिट अप्लाई करें और देखें कि आंसर क्या आता है। ये देखें जी, लेफ्ट लिमिट हमने अप्लाई की, इस अगर मैं इसको एफ ऑफ एक्स कहती हूँ, इसको मैं जी ऑफ एक्स कह रही हूँ और इसको मैं इस फंक्शन को एच ऑफ एक्स कह रही हूँ। तो एफ ऑफ एक्स के ऊपर जब मैंने लेफ्ट लिमिट अप्लाई की तो आंसर ज़ीरो और एच ऑफ एक्स के ऊपर लेफ्ट लिमिट का आंसर भी ज़ीरो आता है, तो फिर सेंटर वाला जो जी ऑफ एक्स है उसके ऊपर भी लेफ्ट लिमिट का आंसर ज़ीरो ही आएगा।
ये देखिए जी, लेफ़्ट लिमिट का आंसर जो सेंटर वाला फंक्शन है उस पर भी आपके पास ज़ीरो ही आता है। अब हम राइट लिमिट की बात करते हैं, ये भी सैंडविचिंग थ्योरम से था। अब हम राइट लिमिट की बात कर लेते हैं। राइट लिमिट में भी उसी इनइक्वालिटी को एक्स क्यूब से आपने मल्टीप्लाई किया तीनों तरफ, लेकिन राइट लिमिट में चूँकि x is approaching to zero from the right side तो एक्स पॉजिटिव है, एक्स पॉजिटिव है तो एक्स का क्यूब भी पॉजिटिव है, तो एक्स क्यूब इसलिए तीनों तरफ मल्टीप्लाई होकर हमारी इनइक्वालिटी के सिंबल को चेंज नहीं करेगा। अब आपने इसके ऊपर लिमिट लगाएं और इसके ऊपर राइट राइट लिमिट लगाएं, दोनों के ऊपर राइट लिमिट लगाएं और देखें क्या आंसर आता है। इस दफ़ा भी आपके पास ज़ीरो आ रहा है, तो यही ज़ीरो जो है वो सैंडविच थ्योरम की वजह से आपके पास जो सेंटर वाला फंक्शन है उसकी लिमिट का आंसर भी, राइट लिमिट का आंसर आपके पास ज़ीरो ही आएगा। तो इस तरह से हमने देखा कि लेफ्ट और राइट लिमिट दोनों का आंसर जो है यहाँ आपके पास ज़ीरो आता है, इसलिए लिमिट ऑफ द फंक्शन भी उसका अगर आप overall limit of the function पूछें तो वो भी ज़ीरो है। तो limit of the function exist in this case. जी, तो ये लास्ट क्वेश्चन था हमारी exercise1.2 का, और यहाँ पे हमारी exercise1.2 ख़त्म हो गई। इसके बाद इंशाल्लाह 1.3 की तरफ जो है वो उसके लेक्चर्स करेंगे और उसको सॉल्व करेंगे, और तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।